यहां बगदन मज गई थी कुम्ब के मिले में हजारों लोग मारे गए थे कुचल करके मारे गए थे लेकिन सरकार की इज़्जत बचाने के लिए पंडित नहरु पर कोई दोस नमण जाए दाग न लग जाए इसलिए उस समय के मिडिया ने भी ये चीजे दिखाने की बहदूरी नहीं दिखाई एकाथ दो अख़बार के कौने में ख़बर छपी उसे भी दबा दिया गया उन परिवार जिनोंने अपना स्वजन खोया था उसके नामों का कहीं जिक्र नहीं होने दिया एक रुपिया उनको दिया नहीं दिया गया भाई यो भेनो एक ये सिरब बगदर नहीं थी बगदर के बाद जो हुआ वो असंवेदन सिल्ता का एक जुल्म था भाई यो भेनो ऐसा पाप देश के पहले प्रधान मंत्री के काल में हुआ है और इस बार का कुम का मेला देखिए करोणों लोग आए प्रधान मंत्री खुद भी आए लेकिन कोई भगदर नहीं हुई कोई मरा नहीं भाई यो बेनो ब्यवस्ता है सरकार कैसे बदलती है इसका ये उदाहरण है भाई यो बेनो जब इस बार में कुम का मेला पुन्रहुती पर था तब सान करने के लिए आया था क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि मेरे कारण यात्रियों को कोई असुविदा हो इसलिए में आखरी समय आया था लेकिन मेरे मन में जिन लोगों ने सफाई की उनके प्रती बड़ा सब्मान था मेरे मन में इतना बड़ा गवरव था कि सफाई करने वाले लोगों ने सचपुच में दुनिया का दिमाग साप कर दिया बारत की छबी बड़ल दी भारत का नाम रोशन उन सफाई करने वालों ने किया और इसलिए मेरा मन कर गया था और तब जाकर के मैंने इन सभी सफाई करने वालों में से कुछ लोगों को पैर धोने का मुझे सफाई के मिला था मैंने इतनी यात्राएं की है मैं हर मठ मंदिर में गया हूँ मैं बड़े-बड़े महत्माओं से मिला हूँ मैं बड़े-बड़े महत्माओं के बीच में रहकर के आया हूँ मैंने जिन्दगी के कुछ समय ऐसा गुजारा है लेकिन मेरे भीतर जो एक आनन्द था जो एक अध्याद्विक संतोस था वो मेरे इन सभाई करने वाले भाईयों को पैर दोकर के मुझे जे पुन्य मिला है वो मेरे जीवन की सबसे बड़ी पूजी है और उनी के आशिरवाद बदोना आज मैं देश की सेवा कर पा रहा हूँ और आपी के आशिरवाद से आगे भी सेवा करता रहूंगा भाईयों बैनो कुम का अंदेरा एक आर्थिक कतिविजी का लेके आता है नए नए काम होते हैं और इस बार कुम का मेला जन भागी दारी का अब मेरा था जिस प्रकार से प्रयाग राज के लोगों ने रास्ता चौड़ा करने के लिए अपने मकान आगे का हिच्छा गिरा दिया दो फूर डाइपूर तीन फूर सरकार को जमीन दे दी बिना पैसे लिए दे दी बै ऐसे सब को सलाम करता हूं बै उनका अभिननन करता हूं भाईयों बैनों ये धर्ती भगवान बुद्द से जुड़ी हुई है और बुद्धी स्टूरिजम हमारे लिए एक बहुत बड़ा अवसर है जितना ज़्यादा इस खेत्र को भगवान बुद्ध के स्टूरिजम के खेत्र को हम जोड सकेंगे हम यहां के आर्थिक ववस्ता को एक बहुत बड़ी नई उचाई पर ले जाएंगे और इसलिए हमने स्वदेश दर्सन योजना के तहब इसके विकास के लिए हेरिटेज टूरिजम के विकास के लिए अनेक कदम उठाए हैं और उन कदमों का लाब इस खेत्र के सामान ने लोगों को मिलने वाला है उसके लिए जो मुल्भुस विदाएं चाहिए उसके लिए आज भारत सरकार के तरफ से उनको हम मदद करने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं और ये भी हमारा काम आगे चलता रहेगा भाईयों बैनों जो काम 55 साल में नहीं हुआ वो काम 55 महिने में इस चौकेदार ने करके दिखाया है कितने ही साल हो गए हमारे देश में 18,000 गाओं में बिजली नहीं थी जिस गती से ये बिजली देने का काम करते हैं अगर वो ही गती होती तो और तीस साल लग जाते इन 18,000 गाओं में बिजली पहुँचाने में वो काम बोधी ने 1000 दिन में कर दिया और उनको अंदेरे से मुक्ति दिलाने का काम हमारी सरकार ने कर दिया भाई यो बेनो ये महा मिलावटी लोग जाती वाद को बल देने वाले बहुच वाद को बल देने वाले लोग हैं ये वो ही लोग है या तो इनके लोग कोई जेल में है या तो वो बेल पे है या तो या तो कटगरे में है भाई यो बेनो मुझे बताईए क्या ऐसे लोगों के बरोसे उत्तर-प्रदेश का बला होगा, क्या देश आप मुझे पताऎे, पांच साल होगे, क्या आपने जिसको प्रदान सेवग बनाया, ऐसा कोई काम इस प्रदान सेवग ने किया है, जिसके कारण उत्तर प्रदेश को नीचा देखना पड़े ऐसा कोई काम किया है मैंने ऐसा कोई काम किया है जिससे कोई एक जाती का भला हो दूसरे का न हो ऐसा किया है आपने देखा होगा ये जो प्रदान मंत्री आवास योजना होती है न पहले क्या होता था प्रदान की जाती का है सरकार की जाती की है सपा वालों की है की बसपा वालों की सपा वालों की है तो बसपा के जो मतलाता है उनको पांच साल नर्क में जीना पड़ता था बसपा वालों की सरकार हो तो सपावालों को नरकमे जीना पड़ता था बिजली कार देते थे पानी कार देते थे ऐसा करते थे भई हमने आकर के कहा जी नहीं उत्तर पुदेश का हर नागरी यह मेरा परिवार का है वो किसी जाती में पैदा हो बिरादरी में पैदा हो इससे मेरा लेना देना नहीं और इसमे ने सरकार को कहा कि आप कहीं गर बनाने हैं तो एक कोने से तै करो भाई और बनाते चलो आखरी व्यक्ति तक बनाते रहना है ये नहीं देखना है कि फलानी जाती का पहले बनेगा उस जाती का फिर सबका साथ और इतले मैं क्या करता हूँ जो भी काम करता हूँ सबके लिए गर बनाऊंगा सबके लिए किसी का 2016 में बन गया किसी का 2017 में बन गया किसी का 18 में बना किसी का 19 में बना किसी का 20 में बनेगा लेकिन 2022 तथ सबके बन जाएगे सब जाती मेरी है जैसे नमक के बिना कोई खाना नहीं बनता वैसे मेरे लिए नमक की तरह हर जगा पे फैल जाना हर एक का भला करना यही मेरा काम है भाई कई लोग 55 साल इस देश में 55 साल में 55 प्रतिशत लोग अंदरे में रहे गर में बिजली नहीं थी आज मोदी ने बिड़ा उठाया और 55 महिने में 90 प्रतिशत से ज़्यादा गरों में बिजली पहुचा दी और जो 10 परसंद बचे है न उसको भी पहुचा करके ही दम लेने वाला मेरा कहने का मतलब यह है कि देश का भला ये जाती के आधार पर रेविडिया बाटने से नहीं होगा सब का भला करने से ही देश का भला होने वाला है और इसलिए भाईयो बेनो हम उसी बात को लेके चले हैं आप मुझे बताईए भाईयो बेनो ये जितने चेहरे दिखते हैं उसमें से कोई चेहरा है आज क्या सिती है जो 8 सिते लड़ते हैं वो भी प्रदान मंत्री बनना चाहते हैं जो 20 सिते लड़ रहे हैं वो भी प्रदान मंत्री बनना चाहते हैं जो 40 सिते लड़ रहे हैं वो भी प्रदान मंत्री बनना चाहते हैं इनको मालूम है क्या अरे विपश का नेता बनने के लिए भी 50 से जादा सितों की जरुरत होती है अब ये प्रधान मंत्री बनने के लिए कमर कसके खड़े हो गए जी मुझे बताईए जितने प्रधान मंत्री बनने के लिए चेहरे दिख रहे हैं आप उन पे भरोसा कर सकते हैं क्या उन पे भरोसा कर सकते हैं क्या जो सपाँ वाले गाउं के गुंडे को नहीं मार सकते वो आतंगबादियों को ठिक कर सकते हैं क्या कर सकते हैं क्या वो बस्पावाले गाउं के गुंडों के से काम नहीं ले सकते वो आतंगबादियों को मार सकते हैं क्या मार सकते हैं क्या आप मुझे पताईए भाई आज भी दुनिया में आतंगबाद का खत्रा है कि नहीं है खत्रा है कि नहीं है पहले बार बार बम दमा के होते थे कि नहीं होते थे अयोध्या में भी बम दमा के हुआ था कि नहीं हुआ था काशी में भी हुआ था कि नहीं हुआ था मुंबई में हुआ तक नहीं हुआ था रामपूर में हुआ तक नहीं हुआ था यह बम दमागे होते रहते थे न पांच साल हो गए भई बंद क्यों हो गए पांच साल हो गए बंद क्यों हो गए यह पांच साल हो गए दमागे बंद क्यों हो गए क्या कारण है क्या कारण है क्या कारण है तमा के बंद हो गए नहीं है आपका जबाब गलत है मोधी के कारण नहीं है ये ये जो आप कह रहें न ये मोधी के कारण नहीं है ये मिडिया वाले तो खुश हो गए आपने मोधी मोधी कर दिया तो मिडिया को खुश करने के लिए जवाब नहीं देना है मोधी को खुश करने के लिए जवाब नहीं देना है सच्चे दिल से बताओ पांच साल हो गए, इबम दमा के बंद क्यों हो गए? मैं सच्चा जवाब बताओ, मैं सच्चा जवाब बताओ, आपका जवाब गलत है, मैं सच्चा जवाब बताओ आप कहते हैं पांच साले सब बंद हो गया मोदी मोदी मैं कहता हूँ ये पांच साल से दमा के बंद हो गए उसका कारण आपका एक भोट है ये आपके भोट की ताकत है जिसने इस चौकेदार को मजबुत बनाया और चौकेदार झारे हैं ये और चौकेदार के भोट हैं आपकेदार के बंद हो गया आपके वजांश को मैं कहा एक भोट है झाल झाल भाई यो बेहनो मोदी ने काराण हमारे जवानों की बादूर के काराण मोदी ने हमारी सेना को खुली छूट दे दी है सुरक्षा बलो को खुली छूट दी दी है और इतले पहले किया सर्जिकल स्ट्राइक और अभी किया एर स्ट्राइक और पाकिस्तान सोच रहा था कि मोदी ने पहली बार सीमा पर से आकर के हमारे कैंप तोड़े थे इस बार में मोदी वहां से आएगा तो उन्होंने सारी फोज वहां खड़ी कर दी टैंक लगा दी सारी चीज़े घुकड़ी कर दी दीगों को मालूम नहीं तो मोदी है हमारी सेना ने क्या किया उपर से गए बजरंग बली की जाए गोली का जवाब गोले से दे दिया भाईयो बनो आज हिंदुस्तान नया है हिंदुस्तान बदल गया है गर में गुष करके मारता है गर में गुष करके मारना चाहिए गर में गुष करके मारना चाहिए गर में गुष करके मारना चाहिए वो ही खेत उजाडना चाहिए जहां पर आतंगवादियों को दाना पानी मिलता है वो ही लाइन बंद करनी चेक नहीं करनी चाहिए मेरा रास्ता सही है आप मुझे खुश है जहां पर आतंगवादियों करनी मिलता है